में जाकर मुद्दा उठाया तो यानी पूरा देश को भूल गया मैं।
लेकिन आप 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 झारखंड में आके बिहारी और यूपी का मुद्दा नहीं उठा सकते।
उठाएँगे हम।
नहीं, ये गलत है।
हम हर हम तो ठीक है, कीजिए कीजिए।
तो फिर विरोध करेंगे हम लोग, फिर हम लोग विरोध करेंगे, पुरजोर विरोध करेंगे।
हम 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 आपका हम
चाहे वो चाहे मनीष।
जो यहाँ पर आयोजन करता है, जो मुख्य अतिथि महोदय को बुलाते हैं, मुख्य अतिथि महोदय जो आ रहे हैं उनका बड़ा बड़ा बहुत बड़ा यूट्यूबर है, जानी मानी यूट्यूबर है। हमेशा वो क्या कहते हैं अपना चैनल में कि हम सच्चाई के पे बात रखते
हुए थे, देख लो, वायरल किए हो ना वीडियो। हम दिखाते हैं क्या वीडियो वायरल होता है, कैसे होता है। तुमको भी वायरल कर दे रहे हैं पूरे देश में, लोग जान जाएँगे। और सरकार से विनती करना चाहता हूं, चेक किया जाए इसका पूरा फंडिंग। चाइना से पैसा आ रहा है इसके, इसके खाते में, और वहां से पैसा लेके जो है ये चुनाव लड़ेंगे। इनका पूरा खाता चेक किया जाए कि कहां कहां से पैसा आ रहा है और कैसे चुनाव लड़ेंगे। दिखाते हैं हम आपको। आप अपने ये देखो, ये क्या ये सही तरीका है जयराम रमेश। मान लो कि कहीं किसी दिन जो है तुम किसी होटल में बैठे हो और हमारे दस लोग पकड़ के तुमको जो है तुम्हारे साथ बदतमीजी करने लगे, ये सही चीज है? राजनीति ऐसे ही करते हैं। या तो अपने कार्यकर्ताओं से बोलो माफी मांगने के लिए, और वरना जो है मैं तुम्हारा एक एक धागा खोल के रख दूंगा, एक एक धागा खोल के रख दूंगा,
हैं। तो इतना बड़ा पोस्ट कैसे करेगा मणिपुर वाला घटना? इस बार से अगर ये लोग सोचा ना मणिपुर वाला घटना, जिस हाथ से लिखा ना उसी हाथ का एक एक उंगली काट के जमीन पे गाड़ देंगे, और वो जिस आंखों से नजर डालेगा ना उस आंखों को निकाल के, के गोटी जैसे खिला।
ठीक है। और तुमको जितना घटिया राजनीति करना है करो, जितना बांटने की राजनीति करना है करो, सारे लोगों का जांच बैठवाऊंगा मैं कि कहां से तुम लोग जो है पैसा फंडिंग इकट्ठा कर करके जो है चाइना से फंडिंग इकट्ठा कर करके और बांग्लादेशियों का आधार कार्ड बना बना के डेमोग्राफी झारखंड का चेंज कर करके तुम लोग जो है और यहां पे जो है बांटने की राजनीति कर रहे हैं। साफ सुथरा राजनीति करो, साफ सुथरा हाईलाइट होना है। मनीष कश्यप का नाम लेके हाईलाइट होना है जयराम रमेश कि चलो मनीष कश्यप का नाम लेंगे तो सोशल मीडिया पे सेंसेशन फैलेगा। मेरे खिलाफ जाके जो है जमशेदपुर में जो है किसको जो है जाके जो है किस पदाधिकारी को जो है मेरे खिलाफ जाके जो है लेटर लिखे हो, तुमको कैसे पता चल गया कि हम जाके वहां पे जो है ये क्या बात करेंगे? मतलब कि तुम भगवान हो गए हो कि तुमको पहले ही पता चल गया कि मनीष कश्यप यहां पे आएगा तो ये हो सकता है, और अभी तुमको पता है, इसलिए ना तुम मेरे पीछे कार्यकर्ताओं को लगा रहे हो। हिम्मत है तुम्हारे कार्यकर्ताओं को, कुछ कर लेंगे मेरा, करके दिखा दे, दिखा दो, कहां आए बताओ, जगह तुम्हारा, समय तुम्हारा, बस वक्त मेरा बतलाएगा और मैं आऊंगा, जहां बोलोगे वहां, अकेले आऊंगा, किसी के साथ नहीं आऊंगा, अकेले। बोलो कहां आना है, और बोलो जिस प्रकार से बोलोगे उस प्रकार से, जो बोलोगे डिबेट करने के लिए वो डिबेट के लिए तैयार। बताओ कहां पैदा हुए थे तुम्हारे मां बाप, तुम कहां पैदा हुए थे बताओ। है सवाल का जवाब? नहीं है, कड़वा सवाल है, जवाब नहीं दे पाओगे। से बात करते हो, नेशनलिटी सबकी इंडियन है, भारतीयता नेशनलिटी है, झारखंड की डेमोग्राफी बदल रही है, आज तक एक शब्द नहीं बोला है ये जयराम रमेश। बांग्लादेशियों को का समर्थक है ये जयराम रमेश। क्यों नहीं बोले जयराम रमेश? आदिवासियों के साथ अत्याचार हो रहा है झारखंड में, क्यों नहीं बोले तुम? हिम्मत है तुमको बोलने के लिए?
कहीं नहीं बोलोगे, बिल में छुपे हो, आओ हाँ हम यहीं पे, आओ जहां बुलाओगे वहां पे आ जाएंगे। लेकिन ये कार्यकर्ताओं को गाड़ी के पीछे भेज भेज के जो है ना, ये जो बदतमीजी करवाने का काम करते हो ना, ये मत करो। 24 मिनट का मेरे पास वीडियो है, ये देखो तुम। क्या जयराम रमेश, झारखंड तुम ऐसे बदलोगे? तुम अपने पहले बदतमीज कुछ कार्यकर्ताओं को राजनीति का पाठ पढ़ाओ। हम ये नहीं कह रहे हैं कि तुम्हारे सारे कार्यकर्ता बदतमीज हैं, लेकिन इतना जरूर कह रहे हैं कि कुछ कार्यकर्ता तो बहुत ज्यादा बदतमीज हैं। और मेरे पास 24 मिनट का वीडियो है, कितना मिनट का जयराम रमेश? 24 मिनट का वीडियो है। और तुम्हारे कार्यकर्ताओं ने बदतमीजी किया है, ये बात सत्य है। मेरे साथ बदतमीजी किया है, देवघर में बदतमीजी किया है। जब मैं एक होटल में बैठ के खाना खा रहा था तो मेरे से फोटो खिंचवाने आए, और पहले फोटो खिंचवाने आए और वहां पे आ, उसके बाद से जो है बदतमीजी पे उतारू हो गए। और जब मैंने जवाब दिया उन लोगों को तो सारे लोग सीधा हो गए और मेरे साथ सेल्फी खिंचवाना शुरू कर दिए। और तुमने क्या किया, एक छोटा सा वीडियो वायरल किया। देखो ये तुमने जो है एक छोटा सा वीडियो वायरल किया, तुम्हारे कार्यकर्ताओं ने एक छोटा सा वीडियो वायरल किया। देखो देखो, जिसमें ये तुम लोग साबित करना चाह रहे हो कि मनीष कश्यप बदलाव बांटने की बात करता है। अरे जयराम रमेश, आज तक विस्थापितों के लिए आवाज नहीं उठाए तुम, कहां से पैसा आ रहा है सब पता है। चाइनीज फंडिंग के सहारे तुम झारखंड में बात करते हो, चाइना से फंडिंग और म्यांमार जैसे कंट्री से फंडिंग फंडिंग करा करा के अभी बहुत सारी चीजें तुम्हारी सामने आएगी। मैंने तुम्हारे खिलाफ कभी नहीं बोला, लेकिन तुम पिछली, जब मैं जेल गया था उसके पहले भी तुमने जो है दो तीन बार जो है मेरे खिलाफ बोला था बेवजह। अरे यार, मैं वीडियो बनाता हूं, मुझे लोग लाइक करते हैं, इसमें मेरी क्या गलती है? मुझे झारखंड में भी लोग लाइक करते हैं, बिहार में भी लोग लाइक करते हैं, इसमें मेरी क्या गलती है? मेरे से जलन तुम्हारा तुम्हारा क्यों है? और मैं जमशेदपुर में जा रहा हूं, बिहार यूपी के लोगों के बीच में जा रहा हूं, बैठक के लिए जा रहा हूं, तो तुमने कंप्लेन कर दिया, पता नहीं किसको किसको जो है कंप्लेन कर दिया। तुम्हें क्या दिक्कत है? दिल्ली में नहीं बैठक होता है, झारखंड के लिए दिल्ली में बैठक नहीं होता है? होता है कि नहीं होता है? सबके लिए आवाज उठाया जाता है ना। वहां पे कुछ लोग हैं जो बुला, बुला रहे हैं, वहां पे मैं जा रहा हूं। अब तुम्हारे कार्यकर्ता जो है मेरे गाड़ी के पीछे पीछे घूम रहे हैं, मेरे गाड़ी के पीछे, क्या कर लोगे तुम? गोली मारवा दोगे जयराम रमेश तुम अपने कार्यकर्ताओं के दम पे? यही राजनीति करोगे तुम? क्या करोगे? तुम्हारे कार्यकर्ताओं का 24 मिनट का वीडियो है, एकदम तुमको नंगा कर दूंगा जयराम रमेश, एकदम 24 मिनट का वीडियो है। तुमने कैसे अपने कार्यकर्ताओं को जो है गुमराह करके मेरे पीछे लगवाया और मेरे पीछे भेजा, और मैं जिस होटल में खा रहा था वहां पे क्या क्या हुआ, सारी चीजें सच्चाई सामने लेके आऊंगा। मैं उस वीडियो में एक बार भी नहीं बोला कि एफआईआर करूंगा। तुम्हारे कार्यकर्ता ऊपर से कहने लगे कि एफआईआर कर दो, हम लोग हाईलाइट होंगे, एफआईआर कर दो, मनीष कश्यप ने अगर एफआईआर कर दिया तो हम लोग हाईलाइट हो जाएंगे। यार ऐसे झारखंड बदलेगा? ऐसे बदलेगा? गरीब की बात करके जो है आज चार चार को जो है गनमैन लेके घूमते हो झारखंड में, ऐसे झारखंड बदलेगा?
देखो ये वीडियो तुम्हारे कार्यकर्ताओं ने वायरल किया और 24 मिनट का जो मेरा वीडियो है, जब मैं डालूँगा ना 24 मिनट का, हिल जाओगे तुम। इसलिए साफ सुथरा राजनीति करो, साफ सुथरा हाईलाइट होना है। मनीष कश्यप का नाम लेके हाईलाइट होना है जयराम रमेश कि चलो मनीष कश्यप का नाम लेंगे तो सोशल मीडिया पे सेंसेशन फैलेगा। मेरे खिलाफ जाके जो है जमशेदपुर में जो है किसको जो है जाके जो है किस पदाधिकारी को जो है मेरे खिलाफ जाके जो है लेटर लिखे हो, तुमको कैसे पता चल गया कि हम जाके वहाँ पे जो है ये क्या बात करेंगे? मतलब कि तुम भगवान हो गए हो कि तुमको पहले ही पता चल गया कि मनीष कश्यप यहाँ पे आएगा तो ये हो सकता है। यार कैसे बात करते हो? नेशनलिटी सबकी इंडियन है, भारतीयता नेशनलिटी है। झारखंड की डेमोग्राफी बदल रही है, आज तक एक शब्द नहीं बोला है ये जयराम रमेश। बांग्लादेशियों को का समर्थक है ये जयराम रमेश। क्यों नहीं बोले जयराम रमेश? आदिवासियों के साथ अत्याचार हो रहा है झारखंड में, क्यों नहीं बोले तुम? हिम्मत है तुमको बोलने के लिए? कहीं नहीं बोलोगे, बिल में छुपे हो। आओ, हाँ हम यहीं पे, आओ, जहाँ बुलाओगे वहाँ पे आ जाएँगे। लेकिन ये कार्यकर्ताओं को गाड़ी के पीछे भेज भेज के जो है ना, ये जो बदतमीजी करवाने का काम करते हो ना, ये मत करो। 24 मिनट का मेरे पास वीडियो है, ये देखो तुम्हारा, तुम्हारे सारे कार्यकर्ता थे, अकेले मैं था, शेर की तरह खड़ा था, शेर की तरह, समझे ना? ये देखो तुम अपना वीडियो पहले, तुम्हारे कार्यकर्ताओं का बदतमीजी वाला वीडियो देखो पहले, और उसके बाद से 24 मिनट का वीडियो मैं कल डालता हूँ जयराम रमेश, देखो।
आप, आप, आप झारखंड में आके बिहारी और यूपी का मुद्दा नहीं उठा सकते।
उठाएँगे हम,
नहीं, ये गलत है। हम फिर विरोध करेंगे, हम लोग। हम लोग विरोध करेंगे।
हम, हम, हम आपका
चाहे चाहे मनीष कश्यप हो या कोई पत्रकार हो, अगर झारखंड को बांटने की बात विरोध करेंगे।
सुनिए, बांटने की बात नहीं है।
आप हम बोले ना कि बिहार
हम तो बोले ही नहीं है, हम तो बोले ही नहीं है। ये देखिए, कुत्ते की झुंड ने घेर लिया था और तभी भी मैं वहाँ खड़ा था। और 24 मिनट का वीडियो मैं कल डालूँगा। और कैसे जो है इस मोबाइल में, कौन से मोबाइल में है, जब बाद में बोल रहा था लोग सेल्फी दे दीजिए भैया, सेल्फी दे दीजिए, दिखाइए तो वीडियो इसी मोबाइल में है जिससे लाइव आया हूँ उसी में, वो भी डालूँगा कि पहले आके भौं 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 करते हैं और उसके बाद से बोलते हैं भैया एगो सेल्फी दे दीजिए, एगो सेल्फी दे दीजिए भैया, जाने दीजिए, एगो सेल्फी दे दीजिए, वो भी दिखाऊँगा। और दीजिए तो सारा डिटेल्स खंगाल रहा हूँ। और मैं जब खंगालता हूँ ना तो क्या होता है पता है ना, खंगाल रहा हूँ कहाँ से चाइना से फंडिंग कराया जा रहा है, कहाँ से जो है बांग्लादेश से फंडिंग हो रहा है, कहाँ से जो है एक आधार के लिए दो दो हजार रुपया लेके तुम्हारे कार्यकर्ता जो है बसा रहे हैं, किसको किसको बसा रहे हैं, सारी डिटेल्स मैं जो है ना अब भेजता हूँ मैं। और जहाँ तक भेजना है वहाँ तक भेजूँगा और घसीटूँगा आप लोगों को अच्छे ढंग से। स्थानीय नीति में बड़का गाँव के गोदलपुरा में क्यों नहीं आते हो? क्यों नहीं कभी आवाज उठाते हो? क्यों नहीं वहाँ के गरीब लोगों के लिए क्यों नहीं आवाज उठाते हो? कभी उठाए हो? कभी दिखे हो गोदलपुरा में? बड़का गाँव के गोदलपुरा में कभी दिखे? कितना पैसा लिए हो उन लोगों से बताओ? सिमरिया के शिवपुर साइडिंग तुम क्यों नहीं पहुँचे आज तक?
आज तक सिमुरी, सिम, सिमरिया के शिवपुर साइडिंग में पहुँच के क्यों नहीं आ, आ, आवाज़ उठाए तुम? बताओ। और तुम्हारे कार्यकर्ता हाईलाइट होने के लिए मनीष कश्यप के गाड़ी के पीछे धुआँ धूल धक्कड़ फांक के मनीष कश्यप जिस होटल में बैठते हैं खाना खाने, एकदम रोड के किनारे जो है खुला होटल में मैं बैठा था देवघर में, एकदम रोड के किनारे बगल में खुला होटल में मैं बैठा था देवघर में। मैंने किसी के साथ बदतमीजी की? मैंने बांटने की बात की? बांटने की बात तो तुम लोग करते हो, तुम्हारा पूरा पार्टी का प्रोपोगंडा है बांटने का बात। बांग्लादेश के लोग आके जो है, रोहिंग्या आके जो है जमाई टोला झारखंड में बना लिया, पूरा डेमोग्राफी चेंज कर दिए, और उसके बावजूद एक शब्द तुम नहीं बोले। ऐसे निगेटिव राजनीति करने वाले कभी राजनीति में सफल नहीं होते। इतिहास उठा के देख लेना, राज ठाकरे के साथ क्या हुआ था, क्या हुआ था। अपने आप को सीएम का सपना जो है संजो के बैठे हुए थे राज ठाकरे, क्या हुआ उनके साथ? ऐसे बांट के तुम राजनीति करोगे? बताओ। दम है तो दस कट्ठा में एक करोड़ रुपया मुआवजा और आ, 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 ये एक आदमी का परिवार के एक सदस्य के लिए नौकरी के लिए आवाज़ उठाओ। झारखंड में लोगों को समस्या है, दस कट्ठा ज़मीन अगर डिसमिल चलता होगा तो बीस डिसमिल ज़मीन पे जो है, दस डिसमिल ज़मीन पे जो है उचित मुआवजा और कम से कम एक सरकारी नौकरी के लिए आवाज़ उठाओ। नहीं उठाओगे, वहाँ से तो पैसा कमाना है और अपने कार्यकर्ताओं को जो है मनीष कश्यप जैसे लोगों के पीछे भौं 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 करने के लिए भेज देना है। चौबीस मिनट का वीडियो है, गलत किए तुम। हम वीडियो तुम्हारे लोगों ने बनाया था तो मेरे लोगों ने भी बनाया था वीडियो, मेरे लोगों ने कहीं नहीं डाला सोशल मीडिया पे, और तुम्हारे लोगों ने चौबीस सेकंड का वीडियो डाला है। देखो यार कितना घटिया गिरे हुए लोग हो तुम लोग। ऐसे राजनीति होता है? पहले कार्यकर्ता को सिखाओ, सही सही जानकारी दो, और मेरे खिलाफ जाके जो है कहां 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 लेटर लिखो, कौन कौन से अधिकारी को लेटर लिखो। यार क्या है ये? जिस दिन झारखंड से बाहर अगर मान लो किसी दिन तुम दिल्ली गए जयराम रमेश और किसी ने पकड़ के तुमको कूट दिया कस के, क्या करोगे? नेशनलिटी क्या है तुम्हारी? क्या है नेशनलिटी बताओ? डेट ऑफ़ बर्थ क्या है तुम्हारा बताओ? कहां पैदा हुए थे तुम्हारे मां बाप? तुम कहां पैदा हुए थे बताओ? है सवाल का जवाब? नहीं है, कड़वा सवाल है, जवाब नहीं दे पाओगे। याद रखना, राजनीति के चक्कर में जो है ना देश को बांटने का प्रयास मत करो, देश के लोगों को बांटने का प्रयास मत करो, ठीक है? एक तिरंगे के नीचे सब खड़े होते हैं, और जब तिरंगे के नीचे हम लोग खड़े हो जाते हैं ना तो सबका अधिकार समान हो जाता है देश के हर एक कोने में। बांटने का प्रयास कर रहे हो, गलत कर रहे हो, और तुम्हारे गलत नीतियों के बीच में मनीष कश्यप पहाड़ की तरह खड़ा हो जाएगा, ठीक है? ये देखो तुम्हारे कितने कुत्ते घेरे हुए थे, देख लो, वायरल किए हो ना वीडियो? हम दिखाते हैं क्या वीडियो वायरल होता है, कैसे होता है। तुमको भी वायरल कर दे रहे हैं पूरे देश में, लोग जान जाएँगे। और सरकार से विनती करना चाहता हूं, चेक किया जाए इसका पूरा फंडिंग, चाइना से पैसा आ रहा है इसके इसके खाते में, और वहां से पैसा लेके जो है ये चुनाव लड़ेंगे। इनका पूरा खाता चेक किया जाए कि कहां कहां से पैसा आ रहा है और कैसे चुनाव लड़ेंगे। दिखाते हैं हम आपको। आप अपने ये देखो, ये क्या ये सही तरीका है जयराम रमेश? मान लो कि कहीं किसी दिन जो है तुम किसी होटल में बैठे हो और हमारे दस लोग पकड़ के तुमको जो है तुम्हारे साथ बदतमीजी करने लगे, ये सही चीज है? राजनीति ऐसे ही करते हैं।
या तो अपने कार्यकर्ताओं से बोलो माफी मांगने के लिए, और वरना जो है मैं तुम्हारा एक एक धागा खोल के रख दूंगा, एक एक धागा खोल के रख दूंगा, ठीक है। और तुमको जितना घटिया राजनीति करना है करो, जितना बांटने की राजनीति करना है करो, सारे लोगों का जांच बैठवाऊंगा मैं कि कहां से तुम लोग जो है पैसा फंडिंग इकट्ठा कर करके जो है चाइना से फंडिंग इकट्ठा कर करके और बांग्लादेशियों का आधार कार्ड बना बना के डेमोग्राफी झारखंड का चेंज कर करके तुम लोग जो है और यहां पे जो है बांटने की राजनीति कर रहे हो। सारा मैं दिखाऊंगा। ये देखो, ये क्या फायदा, अरे क्या क्या को ग्रुप होगा तुम्हारे पास व्हाट्सएप का, दस को नहीं बीस को, बीस को ग्रुप में मेरा चौबीस सेकंड का वीडियो डाल, डाल के क्या दिखाना चाहे हो, क्या दिखाना चाहे हो? देखो सुनो, इस वीडियो में क्या है, मेरा निगेटिव क्या है, सुन लो सुन लो सुन लो उल्टा। अरे यार पहले तो जाके राजनीति का पाठ पढ़ो तुम लोग। तुम कहीं बैठे रहोगे होटल में कहीं भी, हम अपने दस, हम अपने दस कार्यकर्ताओं को वहां पे भेज देंगे और बदतमीजी बोलेंगे करने के लिए। क्या यही राजनीति है? क्या यही सीखा जाता है? बताओ। अभी तुम्हारी बहुत सारी सच्चाई सामने आएगी। पूरा झारखंड के लोग जो है तुम्हारी सच्चाई देखेंगे कि कैसे झारखंड के लोगों के इमोशन के साथ तुमने खिलवाड़ किया और कैसे जो है तुम देखो, ये देखो
आप, आप, आप झारखंड में आके बिहारी और यूपी का मुद्दा नहीं उठा सकते।
उठाएंगे हम,
नहीं, ये गलत है। तो फिर विरोध करेंगे हम लोग, फिर हम लोग विरोध करेंगे, विरोध करेंगे।
हम, हम, हम आपका
चाहे मनीष कश्यप हो या कोई पत्रकार हो, अगर झारखंड को बांटने की बात करें तो विरोध करेंगे।
बांटने की बात नहीं है।
आप बोले ना कि बिहार
क्या उत्तर प्रदेश की बात करना गुनाह है? उत्तर प्रदेश की बात करना गुनाह है? बताओ। क्या बिहार की बात करना गुनाह है? बताओ। इसमें तुम्हारा कार्यकर्ता बोल रहा है कि नहीं उठाने देंगे। उत्तर प्रदेश के 24 करोड़ लोगों के इमोशन के साथ तुम लोगों ने खिलवाड़ किया है। बिहार के 14 करोड़ लोगों के इमोशन के साथ तुम लोगों ने खिलवाड़ किया है। क्या ये गलत है? उत्तर प्रदेश के लोगों के हक के लिए आवाज उठाना, बताओ। बिहार के लोगों के हक के लिए आवाज उठाना। अगर जमशेदपुर में कार्यक्रम है और मैं उत्तर प्रदेश में जो लोगों को समस्या है, बिहार में जो लोगों को समस्या है, उसके लिए मैं जमशेदपुर के कार्यक्रम में बोल दूंगा तो क्या दिक्कत है तुमको? किस बात का दिक्कत है? अगर मैं दिल्ली में जाके जो है और पूर्वांचल के लोगों के समस्याओं के लिए आवाज उठा देता हूं तो तुम, तुमको दिक्कत है? पंजाब के लोग जो है कोलकाता के होटल में मीटिंग करते हैं और कोलकाता के सार्वजनिक स्थल पर मीटिंग करते हैं और पंजाबियों के लिए आवाज उठा देते हैं तो दिक्कत है? केरल के लोग जो है मुंबई में मीटिंग कर लेते हैं तो क्या दिक्कत है? बताओ क्या दिक्कत है? जेबी के एस एस ना दो भाग में क्यों बट गया? क्यों बट गया? जिस आदमी ने तुमको बनाया, जिस आदमी ने तुमको सपोर्ट किया, संजय मेहता, वही है ना। औकात नहीं भूलना चाहिए भाई। तुम्हारे पास दो रुपया नहीं हुआ करता था, संजय मेहता ने पैसा दिया तुमको, संजय मेहता ने सपोर्ट किया। फटे हुए कपड़े पहन के, फटा हुआ कपड़ा, मतलब कि हम इंसल्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन फटे हुए कपड़ा, फटा हुआ चप्पल पहन के तुम सड़क पे घूमते थे। हम भी, हम भी घूमे हैं।
हम भी घूमे हैं, तुम घूमते थे और संजय मेहता ने तुम्हें जो है वहां से कहां तक पहुंचा दिया, उस संजय मेहता के तुम नहीं हुए। बताओ, बोलो वीडियो में आके कि संजय मेहता गलत है, बोल के दिखा दो एक बार, हिम्मत है तो। बना लिया ना संजय मेहता, दूसरा जेबी के एस एस बना है कि नहीं बना है? तुम्हारे ही पार्टी से अलग हटके बना है ना। जो संजय मेहता ने तुमको जो है उंगली पकड़ के राजनीति करना सिखाया और पॉजिटिव राजनीति करना सिखाया, झारखंड के लोगों के विकास की बात करना सिखाया, तुमको क्या आता था? तुमको कौन है गुरु तुम्हारा, पता है तुम्हारा? कसम खा के बोलो, अपने सर पे हाथ रख के कसम खा के बोल दो, या किसी चौराहे पे सौ, दो सौ, पांच सौ लोगों के भीड़ के बीच में बोल दो कि तुम्हारा गुरु कौन है। जिस आदमी ने तुमको गुरु बनाया, जिस आदमी ने तुमको जो है अपना शिष्य बना के जो है तुमको चलना सिखाया, राजनीति करना सिखाया, पैसा लाया तुम्हारे लिए, व्यवस्थाएं की और सब कुछ किया, और उसी संजय मेहता को जो है तुमने साइड कर दिया। वो संजय मेहता पता है उसको बुरा लगा तुम्हारी सारी एक्टिविटीज देखे। बांग्लादेशियों को बसाते हो तुम लोग, जांच बैठना चाहिए तुम लोगों के ऊपर, बढ़िया तरीके से जांच बैठना चाहिए और टीम जांच कर दे तो पता चल जाएगा। चाइनीज प्रोपोगंडा नहीं चलेगा इस देश में, एक बार जान लो। और मनीष कश्यप जो है ना, इससे ही बात नहीं करता है, सारा डिटेल्स निकाल के रखता है। और ये क्या है, क्या है ये, क्या है ये? फिर से सुनो, ऐसे ही राजनीति करते हैं।
आप, आप, आप झारखंड में आकर बिहारी और यूपी का मुद्दा नहीं उठा सकते।
उठाएंगे हम,
नहीं, ये गलत है। हम फिर विरोध करेंगे, हम लोग विरोध करेंगे, विरोध करेंगे।
हम आपका
चाहे मनीष कश्यप हो या कोई पत्रकार हो, अगर झारखंड को बांटने की बात करें तो विरोध करेंगे।
बांटने की बात नहीं है।
आप बोले ना कि बिहार
हम बाबू, नहीं, हम तो कहीं बोले ही नहीं है, हम तो बोले ही नहीं है। हिंदू राष्ट्र पे काय चुप है, काय चुप है बताओ, क्यों नहीं बोलते हो? आदिवासियों के साथ जो बांग्लादेशी जो है अत्याचार कर रहे हैं उस पर काहे चुप है रे तुम? एक बार काहे नहीं बोले बताओ, क्यों नहीं बोले? तुम्हारा एक भी कार्यकर्ता काहे नहीं बोला? और जो बोलने का प्रयास किया उसको जो है तुमने पार्टी से हटा दिया। ऐसे ही राजनीति होता है। बिना तुमसे पूछे तो ये वीडियो डाला नहीं गया होगा मेरा, मनीष कश्यप का तो वीडियो बिना तुमसे पूछे डाला नहीं गया होगा। बताओ, टोपी सर्कुलर काहे कर लिए हो? सबके इंसाफ की बात क्यों नहीं करते हो? आदिवासियों का इंसाफ की बात क्यों नहीं करते हो? मुंह से क्यों नहीं निकलता आदिवासी के इंसाफ की बात? क्यों नहीं निकलता है? कभी आदिवासियों का दर्द क्यों नहीं दिखा है? उनके बीच में क्यों नहीं गए? उनके लिए आवाज क्यों नहीं उठाए? उनको क्या समस्या है उसके लिए क्यों नहीं बोले? सिर्फ राजनीति रोटी सेकने से होगा। और हां, किसी भी तरीके से मैं तुम्हारे सारे कार्यकर्ता जो ये जो झुंड बना के आते हैं ना, ये ये झुंड बना के आए थे भाई, और झुंड में कौन आता है बताने की जरूरत नहीं है। मैं अकेले था वहां पे, मैं अकेले था, होटल में खा रहा था, अकेले था। तुम्हारे कार्यकर्ता झुंड बना के आए। पहले एक आता है मोटरसाइकिल से, और उसके बाद से वो क्या शब्द बोला वो भी मैं बताऊंगा बोल के, और उसके बाद से फोन करता है, अरे सब झुंड में आ जाओ रे, मनीष कश्यप यहीं पे बैठे हैं। फिर सारे लोग झुंड में आते हैं।
चलो देखते हैं, थोड़ा सा तुमको फेमस कर देते हैं, यही ना चाहिए। मनीष कश्यप से क्या, अरे मनीष, अरे लड़ना चाहिए था, हेमंत सोरेन की सरकार है, हम कौन मुख्यमंत्री हैं झारखंड के रे? कैसा राजनीति करते हो? हम कौन सा मुख्यमंत्री हैं झारखंड के? लड़ना है तुमको हेमंत सोरेन से, लड़ रहे हो मनीष कश्यप से। काहे काहे कि तुमको पता है हाईलाइट होने के लिए इकलौता साधन जो है मनीष कश्यप है, उसी के नाम पे लड़ेंगे तो फेमस होंगे। फोन करके पूछ लेना अपने कार्यकर्ताओं का हाल। आज 24 मिनट का वीडियो है, कल डालूंगा, फिर देखना जो है कैसा होता है। टोटल 24 मिनट का वीडियो है और उन लोगों ने 24 सेकंड का वीडियो वायरल किया है। अभी बहुत कुछ चीजें वायरल होगी जयराम रमेश तुम्हारी। ऐसे बेवजह जो है ना, जिनके घर शीशे के होते हैं ना, वो दूसरे के मकान पे पत्थर नहीं फेंका करते हैं, समझे ना। और तुम्हारा तो ऐसे भी फूटा हुआ शीशा का घर है, मत फेंको और ये सब मत करो। आप अपना राजनीति करो, पॉजिटिव राजनीति करो, और बाकी दूसरे किसी को भी करने दो, जियो और जीने दो। खुद जीने का मतलब यह नहीं कि दूसरे किसी को मार दो। क्या दिखाना चाहते हो? क्या करवा दोगे तुम मनीष कश्यप के साथ? क्या करवा दोगे? बांग्लादेशी और रोहिंग्या के साथ मिलकर क्या करा दोगे तुम मनीष कश्यप के साथ? बताओ, चाइनीज फंडिंग से तुम क्या करा दोगे मनीष कश्यप के साथ? चाइनीज फंडिंग पे हम बोलना बंद कर दें? अभी बहुत सारी चीजें डिटेल्स ला रहे हैं हम सब, और पूरा झारखंड, बिहार और यूपी के लोगों को दिखाएंगे, ठीक है। यूपी के लोगों को अपमान करने के अधिकार तुम, तुमको किसने दे दिया है? उत्तर प्रदेश के लोगों का अपमान करने का अधिकार तुमको किसने दे दिया है? बिहार के लोगों का अपमान करने का अधिकार किसने दे दिया है? या इस देश के किसी भी राज्य के लोगों का अपमान करने के लिए किसने कहा है तुमको? पूजा सिंघल इतना बड़ा करप्शन की उस पर जो है चुप थे, पल्स हॉस्पिटल पे चुप थे, आज तक जाके तुम्हारे कार्यकर्ताओं ने पल्स हॉस्पिटल का घेराव नहीं किया, क्या नहीं घेराव किया? यहां पे जो है 12 से 13 बच्चे जो है फिजिकल टेस्ट पास करने के लिए दौड़ में जो है उनका वो मर गए। कभी कभी मुख्यमंत्री के घर का क्यों नहीं घेराव किए? काहे नहीं घेराव किए? मनीष कश्यप को घेराव करेंगे, वाह गजब। अरे यार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है, घेराव कर रहे हो मनीष कश्यप का। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है, लेटर दे रहे हो मनीष कश्यप के खिलाफ। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है और तुम अपना पूरे कार्यकर्ताओं को जो है ना एकदम हजारीबाग से जो है ना और धनबाद तक जो है ये देवघर तक जो है मनीष कश्यप के पीछे लगा दे रहे हो। वाह वाह गजब तुम्हारा राजनीति है यार, ऐसे राजनीति करोगे बताओ? इस प्रकार से राजनीति। जाओ अब भौंकना मेरे बारे में खूब, और जब 100 बार भौंकोगे तो एक बार जवाब दूंगा, रोज जवाब नहीं दूंगा मैं तुमको। और शुरुआत तुमने किया है, मैंने नहीं किया शुरुआत। तुम्हारा नाम भी मैं नहीं लेता था, क्योंकि मुझे पता था कि मैं लूंगा तुम्हारा नाम तो तुमको जो है पब्लिसिटी मिलेगा, इसलिए तुम्हारा नाम तक नहीं लेता था। और जहां मन करता था वहां तुम जो है मेरा ही नाम लेके जो है अपना रोजी रोटी चलाते थे, दुकान चलाते थे, चूंकि तुमको पता था कि सोशल मीडिया पे तुम्हारा दुकान मेरे ही नाम से चलेगा, और अभी तुमको पता है, इसलिए ना तुम मेरे पीछे कार्यकर्ताओं को लगा रहे हो।
हिम्मत है तुम्हारे कार्यकर्ताओं को, कुछ कर लेंगे मेरा, करके दिखा दे, दिखा दो, कहां आए बताओ, जगह तुम्हारा, समय तुम्हारा, बस वक्त मेरा बतलाएगा और मैं आऊंगा, जहां बोलोगे वहां, अकेले आऊंगा, किसी के साथ नहीं आऊंगा, अकेले। बोलो कहां आना है, और बोलो जिस प्रकार से बोलोगे उस प्रकार से, जो बोलोगे डिबेट करने के लिए वो डिबेट के लिए तैयार हूं। हाँ, लेकिन गोली बंदूक चलाना हमको नहीं आता है, और कुकराई करना हमको नहीं आता है कि पीछे जो है ना गाड़ी के पीछे जो है कार्यकर्ताओं को लगा दे, हम ऐसा काम नहीं करेंगे, समझे ना। ये चीजें गलत किए हो जयराम रमेश आज एकदम, और राजनीति में ऐसा नहीं होना चाहिए, कभी भी नहीं होना चाहिए। महाभारत का किताब उठा के पढ़ ले, हालांकि तुमको तो उतना फुर्सत नहीं होगा और तुमको जो है उतना आएगा भी नहीं। एक बार महाभारत की किताब उठा के पढ़ लेना, एक बार रामायण पढ़ लेना। महाभारत में भी, भी लिखा हुआ है कि कमर के नीचे और पीठ पीछे वार नहीं होता है, और तुम यही सिखाते हो अपने कार्यकर्ताओं को। जाओ, और बिहार और यूपी के लिए जो है ना तुम मुझे नहीं रोक सकते हो। ये वीडियो मैं यूपी में हर किसी को दिखाऊंगा, बिहार में हर किसी को दिखाऊंगा। तुम्हारे जैसा राजनीति करूं बांटने की? कौन करता है बांटने की राजनीति? तुम्हारे कार्यकर्ता बोल रहे हैं ना, कौन करता है बांटने की राजनीति? सौ वीडियो दिखाऊंगा तुम्हारा, एक एक लाऊंगा सबके सामने कि कौन करता है बांटने की राजनीति। जय हिंद।